मुखी रुधराक्ष वही धारन करे जिसकी रासी का स्वामी शूर्य है तथा धन बैवब के लिए एक मुखी रुधराक्ष सबसे उत्तम माना गया है दो मुखी रुद्राक्ष चंद्र का बल बढ़ाता है जो दामपत्य सुखों देता है ये रुद्राक्ष अर्द नारेश्वर रूप माना गया है अर्द नारेश्वर रूप का जो रुद्राक्ष होता है वो विशेश रूप से ग्रहस्तियों के लिए अति उत्तम माना गया है तीन मुखी रुद्राक्ष त्रदेव का प्रतीक है जिन लोगों की कुंडली में मंगल दोसों होता है जो मंगली होते हैं या किसी भी कारण से बहुत अधीक उग्र होते हैं उन लोगों को तीन मुखी रुद्राक्ष धारन करना चाहिए जो क्रोध को शांत करता है कुरूरता को सांत करता है और उदर रोग को शांत करता है चार मुखी रुद्राक्ष जिनकी बुद्ध की रासी है उन्हें धारन करना चाहिए यादाश शक्ती को बढ़ाता है ज्यान की शक्ती को बढ़ाता है और वानी को प्रबल करता है इसलिए उन्हें चार मुखी रुद्राक्ष धारन करना चाहिए पंच मुखी रुद्राक्ष गुरु ब्रहस्पति का होता है और इस रष्टी में सबसे ज़्यादा जो पाए जाने वाले रुद्राक्ष हैं वो पंच मुखी रुद्राक्ष हैं जिसको सब कोई धारन कर सकते हैं हर एक जीव उसे धारन कर सकता है मानसिक शानती के लिए तथा दुरगटना नासक के लिए पंच मुखी रुद्राक्ष को विशेश रूप से धारण किया जाता है छै मुखी रुद्राक्ष शुक्र की शक्ति को बढ़ाता है जिससे प्रेम प्राप्त होता है सुन्दर्ता प्राप्त होती है पाप मुक्ति होती है और व्यक्ति के ज वो समाप्त होते हैं सर्व बाधा समाप्त होती है सात मुखी रुद्राक्ष शनी की शक्ति को बढ़ाता है और ये हन्मान जी की क्रपा को देने वाला है अगर किसी के इसनायू दुरबलता होती है अगर किसी की नसों का रोग होता है मिर्गी की होती है पक्षा घात होता है त आठ्ष्ट मुखी रुद्राक्ष राहु की शक्ति से प्रभावीत है। जिनके जीवन में बहुत चलाई मानता है, उन व्यक्तियों को जो ब्रह्म में रहते हैं, ब्रह्म नास के लिए उन लोगों को 8 मुखी रुद्राक्ष पहनाना चाहिए। जिनके बार-बार एक्सिडे नौमुखी रुद्राक्ष केतु की शक्ती से प्रभावित होता है जिन लोगों की कुंडली में कालसर्प दोस होता है उन्हें नौमुखी रुद्राक्ष पहनाना चाहिए जिन लोगों को नेतरत्व की क्षमता अपनी जीवन में बढ़ानी हो उन्हें नौमुखी रुद्र रुद्राक्ष जरूर पहनना चाहिए।